You are moving to class twelfth. बहुत सारे डाउट होंगे मन में, कैसे स्टार्ट करेंगे, बहुत सारा सिलेबस है। Don't worry, be relaxed. सबसे पहले happy Holi, enjoy your day, अपने फेस्टिविटीज़ को एंजॉय करिए। फ्री हो आप बिल्कुल ही, क्लास ट्वेल्थ स्टार्ट होने वाली है, सो एंजॉय your Holi. अब आ जाते हैं आपके क्लास ट्वेल्थ के ऊपर। सो मोस्ट प्रोबेबली आप सभी के इलेवेंथ के फाइनल एग्जाम्स हो चुके होंगे। Now you will be thinking what's next, क्या बस हमारा सफ़र यहीं तक था? नहीं, हम क्लास ट्वेल्थ में भी इकट्ठे पढ़ेंगे, ठीक है। मैं आपको पढ़ाऊंगी, आपके लिए लेक्चर्स लेके आऊँगी, बट बिफोर that जल्दी से अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए ताकि आपको वीडियो आते ही एक बार तुरंत अपडेट मिल जाए और आप वो वीडियो देख के फ़ायदा उठा पाओ, ठीक है। जल्दी से मेरे को थम्स अप दे दो कमेंट्स में अगर आप सब रेडी हो अपनी ट्वेल्थ क्लास के लिए, ट्वेल्थ क्लास में रॉक करने के लिए। So give me a quick thumbs up in the comment section. So मैं आपको बिल्कुल भी नहीं डरा रही हूँ, मैं पहले आपको बता देती हूँ कि आपकी हिस्ट्री के अंदर तीन टेक्स्ट बुक होंगी and then we will go through political science as well. So history के अंदर आपकी तीन टेक्स्ट बुक होंगी, part one, part two and part three, ठीक है। थोड़ी सी लेंदी ज़रूर है बट बी रिलैक्स्ड, मैं आपको पढ़ाऊँगी, बस आपको अच्छे से समझना है। कोई भी डाउट होगा कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, ठीक है। नाउ ये आपके हिस्ट्री के बारे में, हम एंशिएंट हिस्ट्री से मॉडर्न हिस्ट्री तक कवर करेंगे। पार्ट वन जो है वो एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में है, पार्ट थ्री मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में है और बीच वाला जो है मुगल एम्पायर वगैरह के बारे में, जो ट्रैवलर्स इंडिया के अंदर आए थे, यानी कि मिडिल हिस्ट्री हम कह सकते हैं, उसके बारे में है, ठीक है। सो ये तीनों पार्ट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इक्वल वेटेज कवर करते हैं आपकी क्लास ट्वेल्थ में। सो, हम इन तीनों बुक्स से बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं और बिल्कुल अच्छे से ग्रैब करनी है नॉलेज। सो अभी तो बिल्कुल रिलैक्स्ड हो जाओ। Talking about your political science, political science के अंदर भी दो बुक्स हैं, बुक वन और बुक टू, ठीक है। सो ये बुक जो है इसके अंदर हम आपका इंडिया के बारे में पढ़ेंगे, इंडिया की पॉलिटिक्स के बारे में पढ़ेंगे, क्या क्या डेवलपमेंट्स हुए थे इंडियन पॉलिटिक्स के अंदर, स्टार्टिंग में कांग्रेस का डोमिनेंस था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम देखेंगे, बीच में कौन कौन सी नई पार्टीज़ आई हैं, आज के टाइम पे बीजेपी है, उसका क्या रोल है, क्या डेवलपमेंट्स हैं। सो ये सारी चीज़ें हम बुक वन के अंदर कवर करेंगे। और book two contemporary world politics, जैसा कि आपको नाम से समझ आ रहा है, इसके अंदर हम वर्ल्ड पॉलिटिक्स को कवर करेंगे। इस दौरान जब इंडिया के अंदर इतना सब कुछ हो रहा था, वर्ल्ड में क्या हो रहा था, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस क्या था, ठीक है, और यूएसए और यूएसएसआर के बीच में क्या कोल्ड वॉर चल रही थी, so new centres of power क्या हैं, सो ये सारी चीज़ें हम आपकी बुक टू में कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स के अंदर पढ़ेंगे। अभी ये टॉपिक्स थोड़े से आपको अजीब से लग रहे होंगे बट don't worry, जैसे जैसे आपके चैप्टर्स आएंगे ये सारी चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी, ठीक है। तो ये था आपका बुक्स के बारे में कि हिस्ट्री के अंदर कितनी बुक्स है, पॉलिटिकल साइंस के अंदर कितने बुक्स है, किस बुक के अंदर हम क्या पढ़ेंगे।
Now you might be thinking कि मैंने इतना सब कुछ तो बता दिया, मैंने ये नहीं बताया कि नई क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी। New classes will begin from. So इसका आपको आंसर कब पता चलेगा? जब आप मुझे आंसर देंगे कि आपका स्कूल कब से स्टार्ट हो रहा है। सो, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में ये वीडियो देखते ही एक बार कमेंट करके बताना कि आपका स्कूल कब से स्टार्ट होगा, आपकी क्लास ट्वेल्थ स्टार्ट हो चुकी है तो कब से स्टार्ट हुई है या कब से स्टार्ट होने वाली है, उसके हिसाब से जो है मैं आपके लिए क्लासेस लेके आऊँगी। सो नोट्स बनाने में भी टाइम लगता है, मेरे भी एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, ठीक है। सो उसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए मुझे। अप्रैल में मोस्ट प्रोबेबली स्टार्ट हो जाएंगी आपकी क्लासेस, ठीक है। अप्रैल से ही मोस्ट प्रोबेबली आपके स्कूल्स भी स्टार्ट हो रहे होंगे। सो मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से बता देना कि आपकी क्लास ट्वेल्थ कब से स्टार्ट होगी, किस डेट से स्टार्ट होगी। Now be ready for your last year in the school. जल्दी से रेडी हो जाओ अपनी क्लास ट्वेल्थ के लिए, क्लास ट्वेल्थ की जर्नी स्टार्ट करने के लिए। Also one more thing I want to remind you again, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे, ठीक है। सो ट्वेल्थ में भी हम ऐसे ही पढ़ने वाले हैं जैसे हमने इलेवेंथ की जर्नी कवर करी थी, वैसे ही हमारी ट्वेल्थ की जर्नी होगी और उससे मच बेटर होने वाली है। और भी चीज़ें मैं लेके आऊँगी बट अभी मैं कुछ रिवील नहीं कर रही हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन तो सबसे पहले प्रेस कर लेना, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना कि आपकी क्लास ट्वेल्थ कब से स्टार्ट होने वाली है। Bye bye, thanks for watching.